बहुत समय पहले एक मा और उसका बेटा मिला देखने गये थोड़ी देर तक तो दोनों साथ साथ घूमते रहें थोड़ी देर बाद बच्चा मा से छिपकर मदारी का खेर देखने लगा जैसे ही खेर खत्म हुआ उसे मा की याद आई मा को अपने पास ना पाकर वह बच्चा जोर जोर से रोने लगा मा मा चिलाने लगा उसको रोता देखकर मेला कमेटी वाले आ गये और उसको चुप करानी का प्रयास करने लगे वह केवल मा मा ही करता रहा मेला अधिकारियों ने उससे उसकी मा का नाम पूछा बच्चा नाम बताने में भी औसमर्था फिर उससे पूछा अच्छा तेरी मा कैसे दिखती है वह बोला मेरी मा सबसे सुन्दर है बहुत सुन्दर दिखती है मेला अधिकारियों ने मेले में आई हुई एक से एक सुन्दर महिला उसके पास लेकर जाते रहे और पूछते रहे कि क्या ये तुम्हारी मा है बच्चों को जितनी भी सुन्दर-सुन्दर महिलाई दिखाई गई थी उन सब के लिए उसने मना कर दिया और रोता रहा अंत में मेला अधिकारी भी एक ओर ठक कर बैठ गये साम के चह बज गये मेला भी खत्म होने वाला था इतने में एक काली सी महिला जिसके चहरे पर बहुत सारे दाग थे उधर से निकली और बच्चा उच्छल कर उस महिला से लिपट गया बोला यही मेरी मा है पास बैठे मेला अधिकारी हैरान थे कि इस महिला को यह सुन्दर बता रहा है वैसे सच्चाई तो यही है कि एक बच्चे की नजर में उसकी मा संसार की सबसे सुन्दर मा होती है और एक मा की नजर में उसका बेटा संसार का सबसे सुन्दर बेटा होता है है ना